कोई college या कोई certificate, कोई भी चीज आपका जिन्दगी में आप क्या बनोगे, कितनी उंचा ही पर जाओगे, यह decide नहीं कर पाएगे, remember this, always remember this, आपका skill set decide करेगा कि आप कहां तक जाओगे जिन्दगी में, तो इतना मत दिमाग में रखना कि यार मेरे फ्रेंड को तो अच्छे मार्क से, वो तो COEP जाएगा, PICT जाएगा, CANGR जाएगा, VIT जाएगा, मुझे तो नहीं मिल रहा है, यार मेरा तो score कम है, नहीं, ऐसा नहीं होता है, कैसे हैं आप लोग, इस वीडियो में आपका स्वागत है, और हमारे अपने चैनल पर भी में आपका स्वागत करता हूँ, तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, कि अडमिशन का पिरेड है, और आज कल से ही डेट शुरू होगी है, कि option form आप भर सकते हो, बराबर हैं, एंजिन हो जाता है, maximum हो ही जाता है, और MSTCAT के थुरू तो है, तो बहुत सरे मुझे doubts ये आये थे, कि बहुत सरे बच्चे ये पूछते हैं, कि सर, option form कैसे भरे, ताके कोई गलती ना हो, तो quickly बात करेंगे, और जो important points है, जो आपको consider करने चाहिए, उस पे हम ज़रूर focus करेंगे, ठ तो option form बरना मतलब क्या होता है, आपको colleges की list जो आपके दिमाग में, वो वहाँ पर आपको डाल देना है, बढ़ाब choice code के हिसाब से, बढ़ाब, तो किसी particular college के अंदर कोई particular course है, तो उसका एक choice code होता है, बढ़ाब, उसके हिसाब से आपको list बनानी है, ऐसे कई सारे बच्च आपका score अगर ज्यादा है, और आपके दिमाग में कोई college है, जिसमें आपको admission चाहिए, मान लीजे, COEP अगर बात करते हैं, तो 99% के ओपर पिछले साल का गटाव था, तो अगर आपको उतना score है, तो आपको लगता है, मुझे COEP चाहिए, आपको 100% है, in case, मान लीजे, आप आपको 100% है, तो आपको CEP मिलेगा, कोई भी course मिलेगा, तो ठीक है, आपको कोई और college दाननी के जरूरत नहीं है, वस वक्त, ठीक है, तो हर कोई तो 100% है या 99% है नहीं होता है, तो कई सारे जो average score वाले students होंगी, उनको तो list बनानी होगी, और list ऐसी बनानी है आपको, कि अगर आपने option form भरा है, तो थोड़ा वक्त लीजिए उसको confirm करने से पहले, एक दिन और लीजिए, पहले दिन list बनाईए, अगले दिन, तीन दिन का वक्त है, तो आप तेरा को अगर list बनेए, तो 14 को शाम तक आप confirm कर सकते हो, थोड़ा वक्त लीजिए, एक गंटे में कर द 15 को भी सुबह में आप कर सकते हो, at the last moment पे नहीं करना है, थोड़ा पहले करना है, लेकिन एक दो दिन आप ले सकते हो, ठीक है, तो क्या क्या preferences होने चाहिए, मान लीजे मैं admission लेने जा रहा हूं, और मेरा score कुछ भी हो सकता है, 60 percentile मान लेते हैं, तो मैं क्या करूंगा, तो म वहाँ पे available है, तो cut-off मैं check करूंगा, और मैं अपने वीडियो, वीडियो भी बनाई हुए, अपने चानल पे, जितने भी पूने में, नाशिक में, कॉलेज से, इंजिनरिं के सब के वीडियो अवेलेबल है, अगर मुझे work मिलता है, मैं जाओंगा, वीडियो देखूंगा उसके साथ cut-off, फिर सारी चीज़े, placement के बारे में भी बताया हुआ है, हर एक college के उपर dedicated वीडियो है, तो उसकी भी help ज़रूर लूँगा मैं, तो एक और यह आइडिया मेरे दिमाग में आ जाएगा, कि कौन सा college मेरे लिए best है, अपकोर्स वहाँ पे cut-off भी matter करता है, मान ल minus 5 to 10 percentile के जरूर आप consider कर सकते हो, ठीक है, तो आपको एक list बनानी है, list में ज्यादा से ज्यादा colleges रखो, क्यों, क्योंकि देखिये, क्या होता है, first round is the most important round, cap round का first round में, ज्यादा से ज्यादा, 99% आपका first round में होना चाहिए selection, क्योंकि cap round 2 में, फिर, मान लिज़े, आपको computer engineering course चाहिए, और cap round 1 में नहीं मिलता है, तो जो college आपको चाहिए था, फिर, किसी भी college के अगर बात करते हैं, तो उसमें ज्यादा तर seats तो fill up हो जाएंगे, cap round 1 में ही, तो बहुत कम seats बचेंगे, ऐसा भी हो सकता है, seats बचे ही न, cap round 2 के लिए, तो इसलिए आपको cap round 2 का weight नहीं करना है, 99% ऐसा है कि आपका cap round 1 में मिल जाना चाहिए, कोई न कोई college और जो आप course चाहते है, वो course, ठीक है, क्योंकि cap round 1 में सारा का सारा खाली होता है, seats तो ज्यादा chances ने वहाँ पर मिलने, लेकिन आपको दिमाग लगा के list डालने हैं, तो कैसे college select करें, तो सबसे पहले आपके preferences क्या है, आपको hostel चाहिए, क्योंकि कई सारे colleges ऐसे भी होते हैं, जहां पर hostel अवेलेबल नहीं है, ठीक है, तो एक बात में बताओ, जहां सारी facilities अवेलेबल हैं, उस college का cutoff भी बढ़ता है, और आपका score कम है, तो कुछ चीज़े आपको compromise करनी पढ़ेंगी, बरबर, location क्या है, इससे आप से आप compromise कर सकते हो, जो college का location थोड़ा outside है, वहां का cutoff कम होता है, comparatively, बरब, तो आपका score अगर कम है, तो आपको outside college में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, क्योंकि आपका score कम है, बरब, आपका score जादा है, तो फिर आपके बहुत पास बहुत सारे choices होते है तो यहां पर आपको सबसे पहले choose करना है, मेरे preferences क्या है, बरब, college मुझे कैसा चाहिए, और आपका score कम है, तो आपके पास जादा choices नहीं होते हैं, तो आपको क्या करना है, मुझे ये course चाहिए, particularly मान लीजे, computer engineering चाहिए, IT चाहिए, तो मैं बाकी चीज़े compromise करूँगा, मु एक ही college पकड़ के बैठोगे, उसका अगर cutoff जादा है, तो आप बोलोगे, यार, देखता हूँ, यार, मिल लग गया, तो लग देखा, नहीं, फिर पच्तावा होगा बाद में आपको, क्यूंकि cap round 1 में नहीं लगा, cap round 2 में, जो college मिलने वाले थे, वो भी नहीं मिलेंगे क्यूंकि उसके seats full हो जाएंगे, ठीक है, cap round 2 में वेट नहीं करना है आपको, तो cap round 2 में बहुत कम seats रहते हैं, और computer IT जो भी most wanted, जो courses से जाहतर, उसके तो seats नहीं रहेंगे, बहुत कम रहेंगे, मान लिजए, 60 seats से तो 5, 10, 15 ही रहते हैं, तो इसलिए cap round 2 का वेट नहीं करना ह ठीक है, तो cap round 1 में ही होना है, सबसे पहली बात, तो दिमाग लगा के, तो कुछ points में आपको बताता हूँ, जैसे की seat matrix, seat matrix देख लेना, मैंने उसके उपर वीडियो बनाय हुआ है, उसके बाद आपका score आपके दिमाग में रखना है, फिर हर एक college का cut off देख लेना, सबसे प मुझे पूने इंवश्यटि में करना है, तो पूने इंवश्यटि में आशिक भी आता है, नगर भी आता है, तो पूने की CTA colleges का cut off जादा होता है, जो पूराने colleges से उनका cut off जादा होता है, और top 5 colleges का list का video भी आपने बनाय हुआ, वो भी देख सकते हैं, अगर आपका cut off उत वो बनाते वक्त ये दिमाग में रखना मैं college के पास hostel में रहने वाला हूँ या मेरे घर से up-down करने वाला हूँ क्योंकि कई सारे students होते हैं घर के पास का ये college अगर available है तो वो लेते हैं तो आप ये भी दिमाग में रखना traveling में बहुत ज़्यादा time नहीं जाना चाहिए क्योंकि आपको चार साल वहाँ पर पढ़ना है हर रोज अगर आप 2-3-4 गंटा college में आने जाने में लगाते हो it does not make any sense क्यों मैं बताता हूँ आपको क्योंकि ठीक है आपको एक मेना दो मेना नहीं जाना है चार साल अगर आपका 3-4 गंटा हर रोज अगर traveling में जाता है न तो मेरे इसाब से वो अच्छी बात नहीं है क्योंकि वो 3-4 गंटे में आप बहुत कुछ कर सकते हो अपने skills सुधार सकते हो बहुत कुछ development कर सकते हो अपने अंदर तो इससे अच्छा आप क्या करो अगर 3-4 गंटा आपका 2 गंटा दो गंटा भी ज्यादा है यार दो गंटा भी अगर आपका traveling में जाता है न तो आप college के पास जाके रह सकते हो paying guest college के hostel में ऐसा कुछ भी अग अगर आपका score कम है अगर ऐसा लगता है यार मुझे COAP नहीं मिलेगा मुझे PICT नहीं मिलेगा तो क्या मेरा career वो तो students का career अच्छा हो जाएगा मेरा career नहीं ऐसा नहीं होता है it doesn't matter देखिए ऐसा नहीं सोचना है आपको आपको एक college आपका career नहीं decide करेगा remember this अगर आप पुने इंवर्शिटी को affiliated है at the end आपको certificate वहीं मिलेगा अब यह अच्छी चीज़े तो होती है अगर आप PICT COAP में होते हो तो आपको कई चीज़े benefits मिलते हैं बराबर वहाँ पर quality education होता है इसका मतलब यह नहीं कि बाकी colleges आगर आप lower level के colleges में पढ़ते हो तो आपका कोई मतलब भी नहीं है आपका कोई quality नहीं है status नहीं ऐसा नहीं है कई students ऐसे हैं सामने example है मेरे colleagues है जो lower level colleges से भी बहुत आगे निकल चुके हैं अपनी life में career में तो यह मत सोचना बराबर अब सोचते हैं कई सारे बच्चे comment में भी पूछते हैं sir यह college लूँ या वो college लूँ नहीं यार ऐसा मत सोचो आप क्या करो जो videos बना हैं आप सबसे पहले criteria रखो placement जिस college का placement आपको लगता है अच्छा है वो college चूज करो अगर आपके पास choices से तीन चार choices से उन में से placement के हिसाब से आप categorize करो टॉप को रखो उसको campus और इस college का बड़ा campus है नहीं वो ज्यादा matter नहीं करता है अपनी life में और आप सिर्थ इन चार साल निकालने है चार साल उसके बाद आप campus में नहीं रहने वाले हो और उसके साथ साथ आपको यह भी देखना होगा और teaching बहुत सारी बच्चे बोलते हैं सरे teaching का उन से college का अच्छा यह नहीं बोल सकता कोई भी इस college का अगर teaching अच्छा है अगर ऐसा कोई बोलता है आपको अच्छा भी था तो अब है या नहीं वो नहीं समझ सकते किमकि स्टाफ तो चेंज होते रहते हैं क्या पता अभी पिछली बार जो स्टाफ था महाँ पर वो चेंज हो चुका होगा तो teaching आपको खुद को ही करना है सब कुछ जो development या पढ़ना है आपके खुद की उपर है वो तो सिर्फ guidance होता है तो आपको selection placement होना चाहिए college कितना पुराना है ज्यादा पुराना होगा तो ज्यादा अच्छा होता है वो मिल सकता है तो वो भी आप consider कर सकते हो तो क्या-क्या points वो भी हमने पिछली वीडियों पर देखे थे उसके बाद आपको इस तरीके से list बनाना नहीं है और यह freeze जो होता है auto freeze उसके बाद not freeze हो गए यह भी हमें बताता हूँ बताता हूँ आपको क्या होता है अगर आप पहला college डालते हो list में जो पहला college आपको मिलता है वो auto freeze हो जाता है मतलब उसके में आपको admission लेना ही पड़ेगा पर आपके पास ना क्या आगले round में नहीं जा सकते हो आप कोई choice नहीं बचता है इसलिए पहला college जो डालोगे वो वही डालो जो आप anyhow लेना चाहते हो लेकिन ऐसा भी मत डालो कि मेरा 60% score है और मैं पहले COVP डाल रहा हूँ ऐसा भी मत डालो बरबर तो आपके पहुंच के बाहर के colleges मत डालो remember this इसका नुकसान होगा आपको बरब ऐसा college डालो जो आपके असपास है हाँ आपके score से ज्यादा cut off ओला चलेगा ठीक है तो दूसरा college और second number से जो आगे वाले colleges होते हैं उनमें से अगर कोई लगता है college आपको मिलता है तो आपके पास फिर choice है आप freeze करके admission confirm कर सकते हो उस college में या फिर आप not freeze करके betterment के लिए जा सकते हो तो जब allotment का list आएगा तब मैं एक video बनाऊँगा आपको करना क्या है freeze क्या होता है not freeze क्या होता है उसका मतलब क्या है और क्यों करना है remember this जब freeze करते हो तो वह सोच के करना है क्योंकि एक बार हो गया तो फिर आपको change नहीं कर पाऊगे उसी college में आपको जाना पड़ेगा admission लेना पड़ेगा उसी college से आपको engineering करना पड़ेगा तो यह सारी चीज़े ध्यान में रखना है तो इसके उपर अगर कोई भी doubt हो या न कमेंट section में ज़रूर बता देना I think मैंने बहुत सारी चीज़े आपको बता दिये और aid में मैं यह भी बता दूँ आपको कोई college या कोई certificate कोई भी चीज आपका जिन्दगी में आप क्या बनोगे कितनी उंचा ही पर जाओगे यह decide नहीं कर पाएगे remember this always remember this आपका skill set decide करेगा कि आप कहां तक जाओगे जिन्दगी में तो इतना महत दिमाग में रखना कि यार मेरे friend को तो अच्छे marks है वो तो COE पी इसा नहीं होता है remember this क्या पता आगे जाके आप उसके आगे निकल जाओ और किसी के आगे निकलना मतलब development नहीं होता है remember this किसी के compete नहीं करना है बरब मेरे हिसाब से मुझे best college मिलेगा बस इतना ही मैं चाहता हूं मेरे score के साब से मुझे best मिलना चाहिए 60 percentile वालों के हिसाब है उनमें से best choose करना है आपको 80 percentile है तो उसमें से आपको 80 percentile के हिसाब से best college choose करना है ठीक है तो I hope आपको समझ में आ गया है मैं क्या कहना चाहता हूं तो किसी का कुछ आप suggestion वगेरा ये मतलो depression में नहीं जाना है यार मेरा तो friend वहां पे गया soap में गया तो मैं तो यही पढ़ूँगा ऐसा नहीं सोचना है विल्कुल भी तो आप वो भी computer engineering बनने वाला है वो आप भी computer engineering बनने वाला है बस college का फर्क है और सावीति भाई पूले पूने university का अगर बात करते कोई भी university हो या university को एफिलेटर कोई भी college है तो सब का curriculum एक ही इस चीज़े सेम होंगी सब को सरेटिफिकेट एक ही मिलेगा तो सेम quality students pass out होने वाले चाहे PICT से हो या फिर lower level colleges से हो नाशिक से हो या पूने से हो या नगर से हो तो यह दिमाग में नहीं रखना है आपके उपर है आप चार साल क्या करते हो कितनी मेहनत करते हो उसके उपर मैं guide करता रहूंगा आपको career wise don't worry ओके तो चानल के साथ जुड़े रहना है और ये वीडियो को like करो क्यों बोलता हूं मैं आपको पता है वीडियो का अगर आप like करते हो YouTube algorithm जो है ये वीडियो ज्यादा लोगों तो पहुंचाता है बस मैं ये चाहता हूं ज्यादा लोगों तो पहुंचे अगर किसी के अंदर कोई misunderstanding है उसका clear हो तो ये चीज़ जरूर आप खुद भी share कर सकते हो वीडियो ठीक है तो कोई बीडाउट हो कमेंट सेक्षिन में जरूर बता देना और चानल के साथ जुड़े रहना फिर से बोलता हूं और रुकते हैं आप और मिलते है कर इंग्फर्मेटिव वीडियो के साथ